Hi friends, welcome back. तो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट लेकर आई हूँ मैं आप लोगों के लिए। बहुत सारे CSC सेंटर्स अब बंद हो रहे हैं और जल्द ही बंद हो सकते हैं क्योंकि उनका वेरिफिकेशन नहीं हुआ अभी तक। इसकी जानकारी खुद त्यागी सर ने दी है और अगर आप चाहते हैं कि आपका सेंटर बंद ना हो तो आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना है, किस तरह से आपको उसका वेरिफिकेशन कराना है और आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी होंगी, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगी इसी वीडियो में। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ कि आखिर त्यागी सर ने ट्वीट क्या किया है। उन्होंने मेंशन किया है कि physical and police verification of every CSC is mandatory, kindly get this done urgently. और यहाँ पे उन्होंने कह दिया है कि अगर आपकी जो सेंटर है उसका आप वेरिफिकेशन नहीं कराते हैं तो उसको डिलीट कर दिया जाएगा। सीधा सीधी ये बता दिया जा रहा है कि आपकी आईडी बंद हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको अगर अपना सेंटर वेरीफाई कराना है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा मैं आपको ये बता देती हूँ। सबसे पहले आपको अपने डिस्ट्रिक्ट टीम यानी जो आपके डीआई हैं, डीएम हैं, उनसे कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा और उनको ये बताना पड़ेगा कि आपका सेंटर अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है और उनको फिजिकली विजिट करेंगे वो, यानी कि वो आपके सेंटर पे आएंगे, फिजिकली विजिट करेंगे, सारी चीज़ें चेक करेंगे और उसके बाद वो एक रिपोर्ट भेजेंगे अपनी तरफ से जिसमें ये मेंशन होगा कि ये फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद सब चीज़ें सही पाई गई हैं और ऐसी डिटेल भेजने के बाद उसको फिजिकली वेरीफाइड कंसिडर किया जाएगा। अगर कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि उनका सेंटर पहले से ही वेरीफाई हो गया है, तो अगर डीएम ने आपका सेंटर वेरीफाई कर दिया था तब तो ठीक है, आपको सिर्फ और सिर्फ पुलिस वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्लियरली बता देती हूँ कि डीएम के द्वारा वेरिफिकेशन और पुलिस वेरिफिकेशन दोनों यहाँ पे कंपलसरी हैं। अगर दोनों में से कोई भी एक नहीं हुआ है तो फिर आपका सेंटर बंद हो सकता है और आपकी आईडी क्लोज की जा सकती है। पुलिस वेरिफिकेशन के लिए सेम प्रोसेस होता है। बहुत सारे शहरों में, बहुत सारे सिटीज़ में आप ऑनलाइन भी पुलिस वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जिन शहरों में ये सुविधा नहीं है आपको फिज़िकली बोलना पड़ता है, एक आवेदन देना पड़ता है पुलिस को और उसके बाद फिर वो पुलिस वेरिफिकेशन का पूरा प्रोसेस होता है। फिलहाल मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बता देती हूँ कि इस चीज़ को बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाने वाला है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट के गाइडलाइंस के अनुसार होती है और जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो वीएलई है वो काफ़ी ज़्यादा ऐसी सेवाओं पे काम करते हैं जो सरकारी योजनाओं से जुड़ी होती हैं और साथ ही साथ बीसीबीएफ भी होते हैं। तो इसीलिए इस तरह का कुछ स्टेप्स लिया जा रहा है और इसको काफ़ी स्ट्रिक्टली भी फॉलो किया जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी आईडी डिलीट ना हो, आपका सेंटर क्लोज ना हो, तो जल्द से जल्द आप डीएम के द्वारा अपना फिजिकल वेरिफिकेशन और पुलिस वेरिफिकेशन भी करा लें। बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये अवेयरनेस पहुंच सके। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.